और गाइज एक बार फिर से बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेशन के साथ में मैं आ गया हूं तुम लोगों के लिए class 10 का Maths Blueprint लेकर के, question paper design लेकर के, जो कि CBSE ने जारी किया है। और भाई CBSE ने जारी किया है, इसका मतलब तुम समझ सकते हो कि सारे क्वेश्चंस यहीं से आएंगे। वैसे मैं तुमको बता दूं कि अभी तक मैं तुमको इंग्लिश का और साइंस का Blueprint दे चुका हूं, नहीं देखा चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाना या कमेंट सेक्शन में जाना, वहां तुमको मिल जाएगा। और वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं तुमको अभी बता देता हूं कि नेक्स्ट वीडियो जो तुमको मिलने वाला है वो मिलने वाला है class 10 का सोशल साइंस का Blueprint. ऑब्वियसली बात जो CBSE ने जारी किया है, तो तुमको सारा कुछ मिल जाएगा यार। बस तुमको क्या करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना है, ताकि मैं यहां वीडियो डालूं सबसे पहले तुम तक पहुंचे। तो भाई फिर से एक रटा रटा है सवाल मेरा फिर से रहेगा कि भाई तुम class 10 में आ चुके हो, पता पता है ना कि कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। नहीं पता तो बहुत ध्यान से देखो, बिना देरी किए हुए जल्दी से शुरू करते हैं कि भाई तुम्हारा इंपॉर्टेंट क्या है। तो यहां पे मैं पहले ही बोल दूं भाई मैं बहुत ज्यादा फेयर हूं बेसिक मैथ्स और Standard Maths दोनों वालों के लिए, तो मैं दोनों को एक में बता दे रहा हूं। अगर सेपरेट वीडियो बनाने बोलोगे तो सेपरेट भी बना दूंगा, लेकिन फिलहाल तुम जल्दी से देखो यहां पर कि यहां मैं तुमको क्या बता रहा हूं। अब यहां तुम देखो कि यहां पर मैथ्स Standard और मैथ्स बेसिक दोनों मैं बता रहा हूं। तो यहां पे देखो मैथ्स Standard का है और यह है मैथ्स बेसिक का पोर्शन। हम क्या बता रहे हैं अभी, अभी मैं तुमको बता रहा हूं मार्क्स का वेटेज, मतलब Paper Design जो होगा, CBSE जो तुम्हारा Paper Design कर रही है, आखिरकार वो बात कहां कहां रही है, कहां का पोर्शन, कौन कौन से चैप्टर्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो यहां पे एक चीज पहले समझ लो कि इस बार का exam pattern तुमको पता है यार, दो तीन सालों से CBSE ने अलग कर रखा है, मतलब CBSE कॉन्सेप्ट पे ध्यान दे रही है, मतलब बच्चा आंसर कैसे लिख रहा है उसको। तो यहां पे रटा रटा आंसर नहीं चलने वाला, और इसी वजह से रिमेंबरिंग और अंडरस्टैंडिंग जो टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चन है उसमें रिमेंबरिंग और अंडरस्टैंडिंग में सबसे ज्यादा वेटेज रखा गया है। ये तुम देख सकते हो मैथ्स Standard वालों के लिए भी 54% है और मैथ्स बेसिक वालों के लिए भी 75% है। मतलब किसी चीज को तुम कैसे समझ रहे हो और उसको समझ के तुम उसे पुट डाउन कैसे कर रहे हो, ठीक है। Then किसी चीज को तुम अप्लाई कैसे करते हो, इस पे तुम्हारा है 24% वेटेज। वैसे मैं मार्क्स यहां बताना भूल गया, रिमेंबर और अंडरस्टैंडिंग टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चन में 43 मार्क्स तुम्हारा यहीं से आने वाला है, अप्लाइंग में 19 मार्क्स, 24% वेटेज है। यहां पे बेसिक मैथ्स वालों के लिए 15% वेटेज है, 12 मार्क्स के क्वेश्चन यहां से आएंगे, और अप्लाइंग, इवैल्यूएटिंग और क्रिएटिंग पर 18 मार्क्स है मैथ्स Standard का, 22% वेटेज है। बेसिक मैथ्स की अगर हम बात करें तो 8 मार्क्स के क्वेश्चंस यहां से आएंगे और 10% का वेटेज है। तो ये तो हो गई टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चन और वेटेज जो है वो हमने अभी बात कर लिया। लेकिन अब इसके बाद आगे हम बात करते हैं कि भाई सेक्शन वाइज क्वेश्चन कैसा आने वाला है, 2025 बोर्ड का सेक्शन वाइज पेपर कैसा आएगा पता है तुमको? नहीं पता है तो जल्दी से यहां ध्यान दो। तुम्हारा जो मैथ्स Standard या बेसिक दोनों में से जो कोई भी रहे, जो तुम्हारा question paper बनेगा वो पांच सेक्शंस में बटा हुआ है, section A B C D E, ठीक है। सेक्शन ए एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे सेक्शन बी में, very short question, section C short answer question, section D long question और section E case based question, ठीक है। मोस्टली सेक्शन ई तुम्हारा केस बेस्ड क्वेश्चन ही रहेगा। अब यहां सवाल उठता है कितने कितने क्वेश्चन आने वाले हैं सेक्शंस में, हर सेक्शन में कितने क्वेश्चन आएंगे। तो भाई सेक्शन ए में तुम्हारे 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस आने वाले हैं, एक एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा, 20% इसका वेटेज रहेगा तुम्हारे क्वेश्चन पेपर के अंदर में। ओके, अब सेक्शन बी की बात करते हैं। वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस की कितने संख्या आने वाली है, पांच क्वेश्चंस आएंगे, दो दो मार्क्स का रहेगा, यानी कि टोटल दस मार्क्स है, ठीक है, दस परसेंट यहां पे इसका वेटेज है। सेक्शन सी में आएंगे तुम्हारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यानी कि तीन तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन आने वाले हैं, छह क्वेश्चंस यहां आएंगे, मतलब 18 मार्क्स यहां पर है, 20 10 18, समझ रहे हो। और सेक्शन डी जो है वो है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, चार क्वेश्चन यहां पूछे जाने वाले हैं और पांच पांच मार्क्स, मतलब अगर मैं मार्क्स के हिसाब से वैल्यू करूं तो भाई ये है तुम्हारा 20 मार्क्स, ये है तुम्हारा 20 मार्क्स, यानी कि सेक्शन ए जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन डी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बीस बीस मार्क्स सीधे हैं। और तीसरा नंबर पे आएगा या दूसरा नंबर कह लो सेक्शन सी, जिसमें कि 18 मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। अब बात करते हैं सेक्शन ई की, केस बेस्ड क्वेश्चन जो बच्चे तुम्हारे आने वाले हैं, मैथ्स में बहुत ध्यान देना, तीन क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे, चार चार मार्क्स के होंगे, यानी कि टोटल मार्क्स इसमें आएगा 12, ऐसे हो जा रहे हैं तुम्हारे मार्क्स 80, समझ रहे हो। अब यहां पे मैं तुमको बात करने वाला हूं कि भैया चैप्टर वाइज यूनिट वाइज जो है वो किस चैप्टर में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाला है। अब अगर तुम्हारे मन में एक सवाल आ गया ना कि सर हमको बता दीजिए भाई, पहले एक सेकंड थोड़ा सा पसीना बहुत निकल गया है, गर्मी बहुत जबरदस्त पड़ रही है पूरे देश में, ठीक है, तो थोड़ा सा पसीना पोंछ लेता हूं। अगर तुमको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स चाहिए तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए तुमको करना होगा चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट में लिख दो sir top chapter wise topic जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्वेश्चंस हैं, वो दे दीजिए, तो वो भी मैं तुमको फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा। लेकिन फिलहाल यहां देखो, यहां जो तुम्हारा एक दो तीन चार पांच छह सात, सात यूनिट्स में कैसे बटा हुआ है, तो नंबर सिस्टम से यहां तुम्हारे क्वेश्चंस कितने आने वाले हैं, छह, ठीक है। अगर तुम जानना चाहते हो किस यूनिट से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने वाला है तो अलजेब्रा है भैया, जहां सबसे ज्यादा क्वेश्चन आएगा, 20 मार्क्स अकेले यहां से है। कितना है, 20 मार्क्स, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, सबसे इंपॉर्टेंट यही यूनिट माना जाएगा। सेकंड नंबर पे अगर तुम देखते हो तो ज्योमेट्री है, जहां पर तुमको 15 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, 15 मार्क्स, समझ रहे हो। ये नंबर हो गया 1 मेरे हिसाब से, ये हो गया नंबर 2। अब तीसरे नंबर पे अगर हम जाते हैं तो 12 मार्क्स पूछा जाएगा ट्रिग्नोमेट्री से, 12 मार्क्स इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है, तो इसको देख लेना। मेंसुरेशन से आने वाले हैं 10 मार्क्स के क्वेश्चन और साथ ही साथ में स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी से आने वाले हैं 11 मार्क्स के क्वेश्चन, और बाद बाकी बचा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और नंबर सिस्टम, तो 6-6 मार्क्स यहां देख रहे हो, 6-6 मार्क्स, ठीक है। तो इस तरह से तुम्हारा जो मार्क्स का जो बंटवारा होगा यूनिट वाइज वो कुछ ऐसा होने वाला है। अब सवाल उठता है कि भाई आ, सर ये तो हो गया, हमने रफ लैंग्वेज में कर लिया कि सबसे इंपॉर्टेंट है अलजेब्रा, जिसमें polynomials, pair of linear equations in two variables, quadratic equations, arithmetic progressions, ये सब आएंगे। इसमें 20, 15, 12, 10 मार्क्स ऐसे ऐसे मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये अगर हम दो नंबर वाले कितने आएंगे, तीन नंबर वाले कितने आएंगे, ये कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए हम चलते हैं यहां, जिसमें मैं टोटल चैप्टर वाइज वेटेज और number wise question wise weightage कितने कितने हैं इसको मैं बांट रहा हूं। इसको हम थोड़ा सा और जूम इन कर लेते हैं ताकि समझ सकें। यहां पे तुम देख सकते हो नंबर ऑफ क्वेश्चन, यहां पे मतलब मैंने तुमको बिल्कुल बांट करके दे दिया कि भैया यहां पे एक नंबर वाला क्वेश्चन है, ये है तुम्हारा एक नंबर वाला क्वेश्चन, ये दो नंबर वाले, तीन नंबर वाले, चार नंबर वाले और ये है पांच नंबर वाले। तो चैप्टर वाइज कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या पूछे जाएंगे। अब जैसे कि तुम नंबर सिस्टम से लेते हो, रियल नंबर चैप्टर नेम है, तो यहां से एक नंबर वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तीन पूछा जाएगा, तीन नंबर वाला एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन इस चैप्टर से दो नंबर वाले, चार नंबर वाले या पांच नंबर वाले कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। ये है ये मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन, डिवीजन, बांटना जिसे बोलते हैं ना, वो ये है। अब तुम इसी तरह से देख सकते हो अलजेब्रा, अलजेब्रा में पॉलिनोमियल हो गया, pair of linear equation in two variables हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अब ये मोटे तौर पर चार चैप्टर आ रहे हैं। अब चार चैप्टर में से अगर बोलोगे तो यहां पर तुम गौर करो, पॉलिनोमियल से एक नंबर का तुम्हारा एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहा है, एक नंबर का तीन number question, pair of linear equation से यहां से एक नंबर वाला, दो नंबर वाला, तीन नंबर वाला, तीनों एक एक क्वेश्चन आ रहा है, देख रहे हो। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन से एक लॉन्ग क्वेश्चन आ रहा है, सॉरी केस बेस्ड क्वेश्चन आ रहा है, देख रहे हो। यहां पे एक केस बेस्ड क्वेश्चन आ गया और एक आ गया, एक आ गया एमसीक्यू वाला। इसी तरह से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से एक और केस बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस तरह से, लेकिन वीडियो लंबा नहीं हो इसलिए मैं इसको छोटा रख रहा हूं और यहां पे मैं तुमको सिर्फ दो यूनिट तक का बता रहा हूं। एक मैंने नंबर सिस्टम बताया, एक मैंने अलजेब्रा बताया। अब अगर तुम चाहते हो मैं इसको पूरा बता दूं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दो कि सर इसे पूरा बता दीजिए, और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैथ्स के, वो अगर चाहते हो मैं बता दूं। और साथ ही साथ में मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए कि सर आप ये बना दो भैया हम लोगों के लिए Class 10 का सोशल साइंस का Blueprint, सारा कुछ A to Z clear cut. तो भाई अगर चाहिए तो प्लीज प्लीज मुझे भी तो पता चले ना मेरे बच्चों को क्या चाहिए, तो प्लीज लाइक कर दो वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, पूरा धमाल मचा दो और प्लीज यार जुड़ जाओ। अगर तुम 95% स्कोर करना चाहते हो तो यहां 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 यहीं जुड़ जाओ आकर के, चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो और नोटिफिकेशन ऑन करो ताकि जहां से मैं वीडियो डालूं तुम तक सबसे पहले पहुंचे। तो ये है मैं तुम्हारा मेंटोर विशाल सर, हमेशा साथ रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।